Hello friends, welcome back to my YouTube channel Rudra Rai blog. तो आप भी चने की सब्ज़ी झटपट बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आज हम बनाने वाले हैं चने की सब्ज़ी, वो भी प्रेशर कुकर में एकदम आसान तरीके से और बहुत ही कम समय में बना के तैयार करेंगे। तो चलिए हम फटाफट रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने चना और मूंग को रात भर के लिए भिगा के रख दिया था और इसका पानी निकाल के मैंने अच्छे से इसे वॉश कर लिया है और साथ में ही मैंने एक आलू को, मीडियम साइज़ आलू को ऐसे कट कर लिया है बारीक। अब सब्ज़ी के लिए हम सबसे पहले मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को मोटे मोटे स्लाइस में कट कर लिया था। इसे मैंने डाल दिया है मिक्सी जार में और 12 से 15 लहसुन की कलियाँ ली है, इसे भी डाल देते हैं मिक्सी जार में। और साथ में ही चार से पाँच मैंने लाल मिर्च ले लिया है। तो मिर्ची आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में ही मैंने ले, ले लिया है दो इंच अदरक के टुकड़े को, इसमें भी डाल देंगे। और मैंने साथ में ही लिया है दो चम्मच जीरा। तो यहाँ पे आप जीरा पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने साबुत जीरे का इस्तेमाल किया है। और साथ में मैंने एक छोटी चम्मच मरीच के दाने डाल दिए हैं। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। तो अब इसे भी रख देते हैं साइड में। और यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े प्याज को ऐसे मोटे मोटे स्लाइस में मैंने कट कर लिया है और साथ में ही दो तेज़पत्ता लिया है। तो चलिए अब फटाफट हम सब्ज़ी बना लेते हैं। तो सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर को चढ़ा दिया है और साथ में ही मैंने तीन से चार बड़े चम्मच सरसों के तेल ऐड कर दिए हैं। तो यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ। सरसों के तेल में इस सब्ज़ी को बनाएंगे तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। तो इस तरीके से ज़रूर बनाएं। और साथ में ही तेल जब गर्म हो गया तो मैंने इसमें डाल दिया है तेज़पत्ता और प्याज और साथ में ही मैंने डाल दिया है आधी चम्मच हींग। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे हमें प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हमें ऐसे मीडियम फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे चलाते हुए इसे पका लेंगे। तो इसे हम ऐसे बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो प्याज हमारे जल जाएंगे। तो इसे भूनते हुए मुझे एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। तो इसी टाइम पे हम इसमें डाल देंगे चना और मूंग और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम थोड़ी देर तक भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए और साथ में ही हम डाल देंगे इसमें आलू, जो हमने आलू कट किया था वो भी ऐड कर देंगे। तो इसे मीडियम फ्लेम पे हम इसे भून लेंगे।
तो फ्रेंड्स, इसे भूनते हुए मुझे एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से चलाते हुए भून लिया है। अब इसमें मैं डाल दे रही हूँ हल्दी पाउडर। तो एक छोटी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर मैंने डाला है और साथ में जो हमने मसाले का पेस्ट बनाया था वो भी डाल देंगे इसके अंदर। यहाँ पे मैंने मसाले भी ऐड कर दिए हैं। अब थोड़ा सा इसमें मिक्सी जार में पानी डाल के हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसे मिक्स कर लेंगे और साथ में ही डाल देंगे यहाँ पे नमक। तो नमक आप अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से ऐड कर दें और साथ में ही डाल देंगे इसमें। यहाँ पे मैं एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच मैं यहाँ पे सब्जी मसाला ऐड कर रही हूँ और एक छोटी चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर। अब इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे हम इसे चलाते हुए एक से दो मिनट तक अच्छे से हम इसे भून लेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे, नहीं तो सब्ज़ी नीचे से जलने लगेगी। और यहाँ पे मैं साथ में ही ऐड कर रही हूँ एक छोटी मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे कट करके इसमें ऐड किया है। अब इसे भी हम इसके साथ में भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट तक। तो फ्रेंड्स, इसे भूनते हुए मुझे एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। तब इसमें हमें जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड कर देंगे और ग्रेवी से थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड करेंगे हम, क्योंकि हमें इसे प्रेशर कुकर में पकाना है। तो प्रेशर कुकर में पकाने से पानी जो है थोड़े कम हो जाते हैं, तो ग्रेवी से थोड़ा ज़्यादा ही पानी डालें। तो यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है, जितना ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा सा ज़्यादा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया, हरी धनिया। अब इसे हम ढक्कन बंद करके एक सीटी हाई फ्लेम पे पका लेंगे और जब एक सीटी आ जाएगा तो इसे हम स्लो फ्लेम पे एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे 10 से 12 मिनट तक पका लेंगे। तो देखिए मैंने इसे 10 से 15 मिनट तक स्लो फ्लेम पे पका लिया, तो हमारी सब्जी हो गई है बन के तैयार। देखिए कितनी अच्छी स्वादिष्ट सब्जी बन के तैयार हो चुकी है, वो भी कम समय में, कम मेहनत में इतनी स्वादिष्ट सब्जी बन के तैयार हो गई। तो इसमें मैं डाल रही हूँ कटी हुई हरी धनिया और इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में।
तो यहाँ पे देखिए चने कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं एक चना आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए चने सॉफ्ट हो गए। आपको अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।
इसे सर्व करें गर्मा गर्म चावल के साथ।